नमस्कार मित्रो इस्प्रिट वर्ड यूट्यूब चैनल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों नियुमरोलोजी में मूलांग का विशेश महत्व है इनके माध्यम से आप किसी भी शक्स के सारे रहस से जान सकते हैं नियुमरोलोजी में एक से नौ तक मूलांग होते हैं जो आपकी जन्मतारिक के आधार पर तैह होते हैं यदि आपकी जन्मतारिक महिने की एक से नौ के बीच है तो वही आपका मूलांग होगा यदि आपकी तारीक महीने की 10 से 31 तारीक के बीच है तो इन दो अंकों को जोड़ने वही आपका मूलांक होगा जैसे यदि आपकी जन्म तारीक 11 है तो एक और एक जुड़कर दो अंक आएगा जिसका मतलब है कि आपका मूलांक 2 है आज हम बात करेंगे जिन लोगों का जन्म किसी भी महिने की 3, 12, 21 या 30 तारिक को हुआ है मित्रो आपको याद दिला दूँ कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर ना करें वीडियो के नीचे लाल बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब जरूर करें तो आज हम बात कर रहे हैं उन लोगों के बारे में जिनका जन्म 3, 12, 21 या 30 तारिक को हुआ है उनका मूलांक 3 होता है अंक तीन का स्वामी प्रिस्पिती ग्रह होता है जो देवताओं के गुरू माने गए हैं प्रिस्पिती ग्रह के प्रभाव से ऐसे लोगों का समाज में बहुत नाम होता है बूलांक तीन वाले जातक बहुत ही स्वाभिमानी होते हैं और उन्हें बिना किसी कारणवश किसी के आगे जुकना पसंद नहीं होता है। वे किसी का भी एहसान अपने उपर नहीं लेना चाहते हैं और ना ही उन्हें अपने जीवन में किसी का हस्तक्षे पसंद होता है। मूलंक तीन बाले व्यक्ती बहुत साहसी होते हैं। उन्हें सत्य के मार्क पर चलना पसंद होता है। इसलिए वे किसी भी कारे को करने में डरते नहीं हैं। वो जानते हैं कि कहां और कब अपना शक्ती प्रदर्शन करना है। जुपिटर के प्रवाव के चलते ऐसे जातक इसलिए वे किसी पर निर्भर नहीं रहते अपना काम स्वैम ही करते हैं। मूलंक तीन वाले जातक काफी दूरदर्शी होते हैं। वे अपनी छठी इंद्रियों से भविश्य में घटने वाली घटनाओं को भाप सकते हैं। इसके अलावा वे काफी महत्वाकांशी होते है वे सिर्फ कलपना ही नहीं करते बलकि अपने सपने को साकार करने में यकीन भी रखते हैं। जुपिटर के प्रभाव से ऐसे व्यक्ति काफी कलात्मक और रचनात्मक होते हैं। वे सर्वकुन संपन्मों होते हैं। वे बेहतर, मोटिवेटर, लेखक या कलाकार हो सकते ब्रस्पति ग्रह को ग्यान का देवतावी कहा जाता है। उनके प्रभाव से मूलांक तीन वाले जातक पढ़ाई के मामले में बहुत अच्छे होते हैं। उन्हें अध्यन पसंद होता है और उनकी दिल्चस्पी विज्ञान एवं साहित में ज्यादा होती है। ये लोग उ कुछ शिक्षा प्राप्त करते हैं। मूलांक तीन वाले जातकों को पढ़ाई के अलावा खेलकूद में भी दिल्चसपी रहती है। घुर सवारी और निशाने बाजी इन्हें बेहद पसंद होती है। कई जातक इन्हें क्षित्रों में अपना करियर बनाते हैं और सफलता भी प्राप्त करते हैं। मूलांक तीन वाले जातकों की आर्थिक विस्तिती में काफी उतार चड़ा होते हैं। शिरुवात में इनकी पढ़ाई के लिए काफी खर्च होता है। लेकिन बाद में उम्र बढ़ने के सास साथ जातक धन अर्जित करने लगता है। इनकी आय के कई स्रोत होते हैं। हाला कि संपत्ति के लिए कभी-कभी अदालत का चक्कर भी लगाना पड़ता है। मूलांक तीन वाले जातक अपने भाई-भ्याई और रिष्टेदारों के लिए पूरी तरह से समर्पित रहते हैं। लेकिन इसके बदले उन्हें उतना प्यार नहीं मि बात करें तो ऐसे जातकों की दोस्ती तीन, शे और नौ मूलांक वालों से ज्यादा अच्छी तरने होती है। मूलांक तीन वाले जातकों का प्रेम संबंध अस्थाई होता है। वे ज्यादा लंबे समय तक नहीं चलता है। जबकि इनकी अरेंज मैरिज ठीक ठाक चलती है ऐसे लोगों की एक से ज्यादा शादी होनी की संभावना होती है। तो मित्रो कैसी लगी ये जानकारी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और उसको शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में किसी नए विश्य के साथ। तब तक के लिए नमस्का करता है।